Welcome back my YouTube channel NCERT Maths Hub. आज हम बात करेंगे कार्यपत्रक 54 की, जो कि कक्षा दसवीं के गणित विषय के लिए शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से 11 November 2020 के लिए रिलीज़ किया गया है। सो आज का हमारा विषय है समतल आकृतियों के संयोजन के क्षेत्रफल हम ज्ञात करने वाले हैं इस वीडियो में। सो हम अलग अलग आकृतियों का क्षेत्रफल निकालना सीख चुके हैं। सो आइए अब आकृतियों के संयोजन का क्षेत्रफल निकालना सीखें। सो जैसा कि आप देख सकते हैं, फूलों की क्यारियाँ, नालियों के, खिड़कियों के मेजपोशों और रंगोलियों आदि के डिज़ाइन आकृतियों के संयोजन के उदाहरण हैं। सो उससे पहले देखिए, वृत्त का एक चौथाई भाग जो समकोण बनाने वाली दो त्रिज्याओं और चाप से मिलकर बनता है क्या कहलाता है? चतुर्थांश कहलाता है। तो आप याद रखेंगे चतुर्थांश क्या है, वृत्त का एक चौथाई भाग क्या कहलाता है? चतुर्थांश कहलाता है। सो आकृति एक में आप देखते हैं, जो उदाहरण एक है हमारे पास, आकृति एक में भुजा चार सेंटीमीटर वाले एक वर्ग के प्रत्येक कोने से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त का चतुर्थांश काटा गया है तथा बीच में दो सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्त भी काटा गया है। वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। सो वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल क्या होगा? वर्ग का क्षेत्रफल माइनस वर्ग का वृत्त का क्षेत्रफल जमा में चार चतुर्थांशों का क्षेत्रफल। सो देखिए वृत्त का क्षेत्रफल कौन सा हमारा, जो वृत्त केंद्र में बना है, और चार चतुर्थांश कौन से, जो चारों कॉर्नर पे बने हैं। तो इन चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होगा? एक वृत्त के बराबर होगा और एक वृत्त हमारे पास केंद्र में दिया गया है। सो वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल क्या होगा? भुजा गुना भुजा, भुजा हमारे पास कितनी है? चार सेंटीमीटर है, तो चार गुना चार बराबर होगा सोलह सेंटीमीटर वर्ग। वर्ग के मध्य वृत्त की त्रिज्या कितनी हमारे पास, देखिए व्यास दिया गया हमें दो सेंटीमीटर, तो त्रिज्या हो जाएगी इसकी एक सेंटीमीटर। सो वर्ग के मध्य वृत्त का क्षेत्रफल होगा पाई आर स्क्वायर, पाई आपका बाईस बटा सात गुणा में आर, जो आपका त्रिज्या जो है एक गुना एक हो जाएगी, तो बाईस बटा सात सेंटीमीटर वर्ग हमें मिल जाता है क्या, वर्ग के मध्य वृत्त का क्षेत्रफल। सो अब देखते हैं चार चतुर्थांशों का क्षेत्रफल क्या होगा, जो कि एक वृत्त के बराबर होगा, जो कि होगा बाईस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि त्रिज्या कितनी है इनकी, एक सेंटीमीटर है, जो चतुर्थांश काटे गए हैं, तो हमें क्षेत्रफल कितना मिलेगा, एक वृत्त का क्षेत्रफल बाईस बटा सात सेंटीमीटर वर्ग मिलेगा। इसलिए वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल कितना होगा, वर्ग का स्क्वायर जो कि सोलह सेंटीमीटर वर्ग है, उसमें से दो वृत्तों का घटा दीजिए, सो हमें सिंप्लीफाई करने मिल जाता है अड़सठ बटा सात सेंटीमीटर वर्ग, जो कि शेष भाग का क्षेत्रफल है, जो कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल है। अब देखते हैं उदाहरण नंबर दो में, जैसा कि हमें दिया गया है, आकृति में एक वर्गाकार रुमाल पर नौ वृत्ताकार डिजाइन बने हैं, जिनमें से प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या कितनी हमारे पास सात सेंटीमीटर है। सो रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। सो वृत्ताकार डिजाइनों की संख्या कितनी हमारे पास नौ है, प्रत्येक डिजाइन की त्रिज्या कितनी हमारे पास देखिए सात सेंटीमीटर है। सो वर्गाकार रुमाल की एक भुजा पर बने डिजाइनों की संख्या देखिए, किसी भी एक भुजा पर देखते हैं तो हमें डिजाइन कितने हमारे पास तीन है। सो वर्गाकार रुमाल की भुजा की लंबाई क्या होगी, तीन गुना वृत्त का व्यास होगा। सो तीन गुना वृत्त का व्यास कितना होगा, देखिए त्रिज्या में दी गई सात, तो व्यास कितना होगा चौदह, सो चौदह तीन बयालीस मिल जाता है हमें। सो फोर्टी टू सेंटीमीटर आपकी क्या है, वर्गाकार रुमाल की भुजा की लंबाई है।
सो वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा, भुजा गुना भुजा, तो बयालीस गुना बयालीस मिल जाता है हमें सत्रह सौ चौंसठ सेंटीमीटर वर्ग। सो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा, pi r square, so pi बाईस बटा सात गुना त्रिज्या आपकी सात गुना सात हो जाएगी, यहाँ पर आर स्क्वायर है इसलिए। सो मिल जाता है एक वृत्त का क्षेत्रफल में एक सौ चौवन सेंटीमीटर वर्ग, one fifty four centimetre square. So कुल डिजाइन का क्षेत्रफल कितना होगा, क्योंकि हमारे पास नौ वृत्त हैं, सो नौ गुना में एक सौ चौवन, क्योंकि एक वृत्त का क्षेत्रफल कितना हमारे पास एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर। सो टोटल मिल जाता हमें एक हज़ार तीन सौ छियासी सेंटीमीटर वर्ग या one thousand three hundred eighty six centimetre square. So रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल कितना होगा, वर्ग का क्षेत्रफल माइनस कुल डिजाइन का क्षेत्रफल। सो वर्ग का क्षेत्रफल कितना हमारे पास एक हज़ार सात सौ चौंसठ सेंटीमीटर वर्ग और कुल डिजाइन का क्षेत्रफल कितना हमारे पास एक हज़ार तीन सौ छियासी वर्ग सेंटीमीटर। सो घटाने पर मिल जाता है हमें तीन सौ अठहत्तर सेंटीमीटर वर्ग, जो कि आपका रुमाल के शेष भाग का क्षेत्रफल है। सो अब देखते हैं उदाहरण नंबर तीन। जैसा कि आप देख सकते हैं उदाहरण नंबर तीन में हमें दिया गया है आकृति में अट्ठावन मीटर भुजा वाले सॉरी छप्पन मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार लॉन ए बी सी डी की दो और बनी वृत्ताकार फूलों की क्यारियाँ दर्शाई गई हैं। यदि प्रत्येक वृत्ताकार क्यारी का केंद्र लॉन के विकर्ण का प्रतिच्छेद बिंदु है तो वर्गाकार लॉन और फूलों की क्यारियों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। सो हमें कुल क्षेत्रफल क्या ज्ञात करना है, वर्ग इस वर्ग ए बी सी डी का और लॉन का भी साथ में जो वृत्ताकार है इनका भी हमें ज्ञात करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास के एक सेक्टर बन जाता है, इधर त्रिज्याखंड बन जाता है, ये भी एक त्रिज्याखंड बन जाता है और ये आपकी समकोण त्रिभुज है दोनों, क्योंकि आपको पता है कि जो वर्ग के विकर्ण है एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। कहाँ पर, समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, तो ये कोण हमें समकोण मिल जाता है। सो ए ओ डी और बी ओ सी जो आपको त्रिभुज नज़र आ रही है ये क्या वर्ग का चौथ, एक चौथाई भाग है, क्योंकि चारों त्रिभुजों का क्षेत्रफल क्या बराबर होता है। तो त्रिभुज ए ओ डी का क्षेत्रफल जो होगा और बी ओ सी का भी होगा। सो ए ओ डी का क्षेत्रफल किसके बराबर होगा, वर्ग के चौथे भाग के बराबर होगा। इसी प्रकार से बी ओ सी का भी क्या होगा, वर्ग के क्षेत्रफल के चौथे भाग के बराबर होगा। इन दो त्रिज्याखंडों का भी क्षेत्रफल निकाल लीजिए और उनको जोड़ दीजिए और इन दो त्रिभुजों का क्षेत्रफल जोड़ दीजिए तो हमें मिलेगा जो वांछित क्षेत्रफल है। सो देखते हैं <clears throat> हमें कुल क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो त्रिज्याखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल जमा त्रिज्याखंड ओ डी सी का क्षेत्रफल जमा त्रिभुज ओ ए डी का क्षेत्रफल और जमा त्रिभुज ओ बी सी का क्षेत्रफल। सो वर्गाखंड लोन ए बी सी डी का क्षेत्रफल क्या होगा, जो होगा आपके पास छप्पन गुणा छप्पन, जो कि भुजा का वर्ग होगा। सो मान लीजिए भुजा हमारे पास क्या है, ओ ए बराबर ओ बी है, सो सॉरी ये विकर्ण है जो आपके ओ ए बराबर ओ बी है, ये विकर्ण है आपके, विकर्ण के अर्ध भाग हैं। सो जो आपकी त्रिज्या बन जाती है। सो क्योंकि ओ ए बी बिंदु ओ पर समकोण है इसलिए भुजा ए स्क्वायर जमा ए स्क्वायर बराबर होगा छप्पन गुणा छप्पन। सो आप देखिए ये आपने ए माना तो ये भी ए ही होगा। सो ए स्क्वायर जमा ए स्क्वायर बराबर होगा ए डी स्क्वायर, जो कि हमारे पास क्या है छप्पन गुणा छप्पन स्क्वायर हो जाएगा। So two A square equals to छप्पन गुणा छप्पन है और ए स्क्वायर मिलेगा हमें अट्ठाईस गुणा छप्पन, क्योंकि दो इधर आके आपका दाएं पक्ष में जाकर कैंसिल हो जाएगा छप्पन के साथ, तो हमें मिलता है अट्ठाईस गुणा छप्पन वर्ग मीटर। सो ए स्क्वायर बराबर है अट्ठाईस गुणा छप्पन वर्ग मीटर। सो त्रिज्याखंड ओ ए बी का क्षेत्रफल क्या होगा, बराबर होगा त्रिज्याखंड ओ डी सी के क्षेत्रफल के, जो कि एक चतुर्थांश का क्षेत्रफल है।
सो जो कि बराबर होगा नब्बे बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर, और आर स्क्वायर हमारा यहाँ पे क्या है, ए स्क्वायर हो जाएगा, जो कि भुजा आपने ए मानी है, जो कि त्रिज्या है और विकर्ण का आधा है। सो नब्बे बटा तीन सौ साठ गुना पाई ए स्क्वायर, सो नब्बे बटा साठ बन, तीन सौ साठ बन जाएगा एक बटा चार, पाई आपका बाईस बटा सात है और ए स्क्वायर का मान आपने पहले ही ज्ञात कर रखा है जो कि अट्ठाईस गुना छप्पन वर्ग मीटर है। सो त्रिभुज ओ ए डी में हमारे पास क्या है, आपको ए ओ डी कोण नब्बे डिग्री है, जैसे कि आपको बताया गया पहले ही। सो ए ओ डी आपका नब्बे डिग्री है, इसलिए त्रिभुज ओ ए डी का क्षेत्रफल क्या होगा, एक बटा चार गुणा में छप्पन गुणा छप्पन। सो वर्ग का क्षेत्रफल है उसका एक चौथाई भाग होगा त्रिभुज ए ओ डी का क्षेत्रफल। उसी प्रकार से बी ओ सी का क्षेत्रफल भी क्या होगा, ओ बी सी का क्षेत्रफल भी क्या होगा, वर्ग के क्षेत्रफल का एक चौथाई भाग होगा। समीकरण तीन और चार से आप कह सकते हैं कि आपके पास क्या है, जो कुल क्षेत्रफल है वो कितना मिल जाता है आपको, आपको मिल जाता है कुल क्षेत्रफल चार हज़ार बत्तीस वर्ग मीटर मिल जाता है। ये था आपका उदाहरण नंबर तीन। सो अब हमें अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न दिए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं आपको तीन प्रश्न दिए गए हैं अभ्यास के लिए, इनका हल करने का प्रयास करते हैं। सो पहले प्रश्न में दिया गया है रिक्त स्थान भरिए। सो देखिए क्या है पहले प्रश्न में, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। सो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, थीटा बटा तीन सौ साठ गुना में पाई आर स्क्वायर वर्ग मात्र। सो ये आपका देखिए क्या है, इस प्रकार से त्रिज्याखंड बनता है, दो त्रिज्याओं और संगत चाप से बनता है त्रिज्याखंड। सो हमें दिया गया केंद्रीय जो कोण है आपका थीटा दिया गया है और ये त्रिज्या आपको अगर आर हो तो हम कहेंगे त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, थीटा बटा तीन सौ साठ गुना में पाई आर स्क्वायर वर्ग मात्रक। चतुर्थांश का क्षेत्रफल, चतुर्थांश क्या होता है, वृत्त का आपका चौथा भाग होता है चतुर्थांश। सो क्योंकि यहाँ कोण नब्बे डिग्री का है तो हम डायरेक्टली कह सकते हैं चतुर्थ वृत्त का जो एक चौथाई जो क्षेत्रफल होगा वो क्या कहलाता है, चतुर्थांश का क्षेत्रफल कहलाता है। सो एक बटा चार गुना पाई आर स्क्वायर वर्ग मात्रक आपका कहलाएगा चतुर्थांश का क्षेत्रफल। वृत्तखंड का क्षेत्रफल, सो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होगा वो क्या कहलाएगा, वृत्तखंड का क्षेत्रफल कहलाएगा। सो अब देखिए छायांकित भाग में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यदि ए बी सी डी भुजा चौदह सेंटीमीटर का एक वर्ग है तथा ए पी डी और बी पी सी दो अर्धवृत्त हैं। सो दिया गया, देखिए आप देख सकते हैं हमें दिया क्या गया है, दिया है हमें वर्ग ए बी सी डी की भुजा जो कि चौदह सेंटीमीटर है। अब देखिए वर्ग ए बी सी डी की भुजा हमारे पास क्या है, चौदह सेंटीमीटर है, जो कि अर्धवृत्त ए पी डी और बी पी सी का व्यास होगा। सो ए पी डी आप देख सकते हैं यहाँ से और बी पी सी भी आप देख रहे हैं, ये दोनों का अर्ध व्यास क्या है, हमारी वर्ग की भुजा ही है। सो अर्धवृत्त ए पी डी और बी पी सी का व्यास क्या होगा, वर्ग की भुजा के बराबर होगा जो कि चौदह सेंटीमीटर है। अतः अर्धवृत्त ए पी डी और बी पी सी की त्रिज्या क्या हो जाएगी, चौदह बटा दो जो कि होगी सात सेंटीमीटर। सो हमें दोनों अर्धवृत्तों की त्रिज्या कितनी मिल जाती है, सात सेंटीमीटर मिल जाती है। अतः हम कह सकते हैं कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, वर्ग का क्षेत्रफल माइनस दो अर्धवृत्तों का क्षेत्रफल। वर्ग का क्षेत्रफल कितना होता है, भुजा गुना भुजा और भुजा का वर्ग, और दो अर्धवृत्त क्या बनाएंगे, एक वृत्त बनाएंगे, तो हम कह सकते हैं वृत्त का क्षेत्रफल। सो भुजा का वर्ग माइनस दो गुना में अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक बटा दो गुना पाई आर स्क्वायर, दो से दो कट जाएगा तो हमारे पास वृत्त का क्षेत्रफल ही रह जाता है। पाई आपका बाईस बटा सात और त्रिज्या हमारे पास सात गुना सात है, सात से सात कट जाएगा। तो चौदह का वर्ग करेंगे एक सौ छियानवे, बाईस गुना सात एक होगा एक सौ चौवन। सो घटाने पर मिल जाता है हमें बयालीस सेंटीमीटर वर्ग, जो कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल है।
आप देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, आकृति में ए बी सी डी भुजा एक अट्ठाईस सेंटीमीटर वाला एक वर्ग है। ए बी सी और डी को केंद्र मानकर चार वृत्त इस प्रकार खींचे गए हैं कि प्रत्येक वृत्त शेष तीन वृत्तों को में से दो वृत्तों को बाह्य रूप से स्पर्श करता है। छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्रत्येक वृत्त बाकी दो वृत्तों को तीन वृत्तों में से दो वृत्तों को बाह्य रूप से स्पर्श करता है। और देखते हैं जो वृत्त वर्ग है, वर्ग की भुजा का आधा है वही हमारी वृत्त की त्रिज्या है, जैसा कि आप देख सकते हैं। क्योंकि बाह्य स्पर्श करते हैं इसलिए हमारे पास क्या होगा, जो वर्ग की भुजा का आधा होगा वही आपकी इस जो चतुर्थांश के उसकी त्रिज्या होगी। सो वर्ग ए बी सी डी की भुजा में दी गई है अट्ठाईस सेंटीमीटर। सो प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या जो होगी वो क्या होगी, भुजा का आधा, जो कि अट्ठाईस बटा दो चौदह सेंटीमीटर हो जाएगी। सो तो हम कह सकते हैं छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या होगा, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल, उसमें से चार चतुर्थांशों का क्षेत्रफल घटा दीजिए, क्योंकि हमारे पास क्या चार चतुर्थांश है। तो भुजा का वर्ग जो कि होगा अट्ठाईस का वर्ग, और इधर से अट्ठाईस का वर्ग करने पर हमें मिलेगा सात सौ चौरासी। उसी प्रकार से चार चतुर्थांशों का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, चार गुना में एक चतुर्थांश का क्षेत्रफल जो कि होता है एक बटा चार पाई आर स्क्वायर, चार से चार आपका कट जाएगा, पाई आपका बाईस बटा सात है और त्रिज्या हमारे पास चौदह है, सो चौदह गुना में चौदह। सो आप इसको सिंप्लीफाई करने पे मिल जाता है हमें छः सौ सोलह सेंटीमीटर वर्ग। सो अट्ठाईस का वर्ग हमें मिला सात सौ चौरासी, इसको सिंप्लीफाई करने में मिला छः सौ सोलह, सो इनको घटाने में मिल जाता है हमें एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर। सो यही आपका था छायांकित भाग का क्षेत्रफल। And this is all about worksheet number 54। So if you learn from this video then please do subscribe my channel and share this video as much as you can. Thanks for watching.